Hello dear students, मैं jpsingh स्वागत करता हूं आपका chemistry guru G channel में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारा टॉपिक है इसमें Quantum नंबर्स। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे Quantum नंबर्स। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन को क्लियर कर लेते हैं। तो देखिएगा इसकी डेफिनेशन, एक quantum number is a value that is used when describing the energy levels available to atoms and molecules. ठीक है, तो जो Quantum नंबर्स होता है वो एक क्या होती है, वैल्यू होती है जिसका यूज किया जाता है डिस्क्राइब करने के लिए किसे, एनर्जी लेवल्स को, किसके, एटम्स और मॉलिक्यूल्स में। ठीक है, एटम्स और मॉलिक्यूल्स में एनर्जी लेवल को डिस्क्राइब करने के लिए जिन नंबर्स का यूज किया जाता है उन्हें हम क्या बोल देते हैं, quantum numbers. An electrons in an atom और ion has four quantum numbers to describe its states. ठीक है, या स्टेट। इसके बाद में हमने लिखा हुआ है इसमें कि जो एक इलेक्ट्रॉन होता है किसी एटम में या आयन में, वो क्या रखता है, चार Quantum नंबर्स रखता है और यही डिस्क्राइब करती है उसे, यही उसकी पहचान दिलाती है उसे, यही बताती है कि ये एटम में किस जगह किस पोजीशन पे स्थित है। ठीक है, सिचुएटेड है। फिर इसके बाद में हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ Quantum नंबर्स। कितने नंबर्स होते हैं इसके, फोर नंबर्स होते हैं। पहले नंबर की बात करेंगे तो ये होता है हमारा प्रिंसिपल Quantum नंबर। दूसरे नंबर पे बात करेंगे तो एजीमुथल Quantum नंबर्स या एंगुलर Quantum नंबर्स। फिर तीसरे नंबर पर अगर हम इसकी बात करेंगे तो ये हमारा आता है मैग्नेटिक Quantum नंबर्स। और फोर्थ की बात करेंगे तो ये होता है हमारा स्पिन Quantum नंबर। जो हमारा प्रिंसिपल Quantum नंबर्स होता है ये हमारा रिप्रेजेंट करता है किसे, नंबर ऑफ सेल्स को, या जो हमारा होता है इसमें एनर्जी लेवल्स। ठीक है, जिसे हम बोल देते हैं एनर्जी लेवल्स। ठीक है, फिर इसके बाद में जो दूसरा है हमारा एजीमुथल और angular quantum, angular momentum quantum numbers, ये हमारा शो करता है किसे, ये हमारा शो करता है सब सेल को। ठीक है, और जो हमारा थर्ड है मैग्नेटिक Quantum नंबर्स, ये हमारा शो करता है ऑर्बिटल को। और जो हमारा फोर्थ है स्पिन Quantum नंबर्स, ये हमारा शो करता है उसके स्पिन को। ठीक है, कि उसका जो स्पिन है वो किस डायरेक्शन में है, क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है। फिर हमने बात करी है मैग्नेटिक Quantum नंबर्स की, तो ये ऑर्बिटल को शो करता है उसके कि वो कौन से ऑर्बिटल्स में है, भाई कौन सी सब सेल है उसकी, इसे शो कौन करेगा, सेकंड वाला। पहले वाला किसे शो करेगा, सेल्स को। ठीक है, अब मैं समझाता हूँ आपको कैसे शो करेगा। हमारे पास में कोई एटम है, ये हमारे पास में कोई एटम है और इसके चारों ओर ये कोई इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। अब हमें किसी इलेक्ट्रॉन्स तक पहुंचना है तो कैसे पहुंचेंगे, ये जो हमारे पास में Quantum नंबर्स होते हैं ये क्या होते हैं, ये ऐसे समझिएगा जैसे कि एक डाक का पता। ठीक है, एक एड्रेस होता है किसी का, ये कुछ इस टाइप के हमारे होते हैं। अब हमें किसी इलेक्ट्रॉन के पते तक पहुंचना है तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि उसकी सेल कौन सी है, क्योंकि एटम में जो होती हैं, जो सबसे जो शुरू में आती है वो क्या आती है, वो सेल्स आती हैं। कितनी सेल्स होती हैं, सेवन होती है, वन टू सेवन। तो सबसे पत-, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि उसकी सेल्स कौन सी है, वन है, टू है, थ्री है। चलिए हमें सेल्स पता उसकी चल गई। सेल्स के बाद में सेल्स के अंदर क्या होती हैं, सब सेल होती हैं।
ठीक है, सेल्स के अंदर क्या होती है, सब सेल। फिर हमें सब सेल का पता होना चाहिए, तो सेल को कौन बताएगा, प्रिंसिपल Quantum numbers. सब सेल को कौन बताएगा, एजीमुथल Quantum numbers. इसके बाद में हम गए सब सेल तक हम पहुंच गए, अब हमें पता होना चाहिए इसका ऑर्बिटल्स, कौन से ऑर्बिटल्स में वो है। तो ऑर्बिटल्स को जो शो करता है वो शो करता है मैग्नेटिक Quantum numbers, इसे हम कैसे शो कर देते हैं, स्मॉल एम से। चलिए ऑर्बिटल भी पता चल गया। अब एक ऑर्बिटल में होते हैं दो इलेक्ट्रॉन, तो हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन कौन सा है, क्योंकि हमें किसी एक स्पेशल इलेक्ट्रॉन तक पहुंचना है। तो इसे कौन बताता है, सबसे लास्ट में बताता है स्पिन Quantum number, जिसे हम शो करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं किससे, स्मॉल एस से। ठीक है, तो जब ये हमें बताएगा कि कौन सा है, क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है, तो हम बिल्कुल उसी डायरेक्शन में उसी इलेक्ट्रॉन तक पहुंच जाएंगे जिस तक हम पहुंचना चाह रहे हैं। यहाँ से आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो Quantum नंबर्स कितने टाइप्स के होते हैं, फोर टाइप्स के होते हैं। Principal quantum numbers, azimuthal quantum numbers, magnetic quantum numbers और स्पिन Quantum नंबर्स। जो प्रिंसिपल Quantum नंबर्स है वो नंबर ऑफ सेल्स को शो करता है, जो एजीमुथल Quantum नंबर्स है वो सब सेल को शो करता है, जो मैग्नेटिक Quantum नंबर्स है वो ऑर्बिटल को शो करता है, और जो स्पिन Quantum नंबर्स है वो शो करता है किसे, स्पिन को, किस डायरेक्शन में वो घूम रहा है। चलिए बात करते हैं पहले वाले की, प्रिंसिपल Quantum नंबर्स की। अब हम यहाँ बात करेंगे कि जो प्रिंसिपल Quantum नंबर्स हैं उसमें क्या होता है, किस टाइप से ये उसे शो करते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होगी। The principal quantum numbers is denoted by N, कि इसे हम एन से शो करते हैं। जो प्रिंसिपल Quantum नंबर्स है इसे हम काय से नोट करते हैं, डिनोट करते हैं, शो करते हैं, दिखाते हैं किससे, एन से। And which indirectly describe the size of electron cell, ठीक है, और ये सीधे सीधे रिप्रेजेंट करता है किसे, इलेक्ट्रॉन की सेल को, कि इलेक्ट्रॉन की सेल कौन सी है, ठीक है। And describe the energy level of electrons, और इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल को भी बता देता है, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल कौन सा है। याद रखिएगा फर्स्ट सेल में first energy level, second, third, fourth, इसी टाइप से सेवन सेल्स होती हैं, तो एनर्जी लेवल भी कितने हो जाएंगे उसके, सेवन टाइप के हो जाएंगे। फिर इसके बाद में लिखा हुआ है यहाँ, it is always assigned at integer. Integer का मतलब होता है पूर्णांक, ठीक है, कि ये कोई एक पूर्णांक होते हैं। It is always assigned an integer, कि ये कोई एक पूर्णांक होते हैं। Values that is N equal to one two three, तो इनकी वैल्यू one two three four five six seven होती है। ऐसे नहीं होगी one point two, one by two, three by four, ये नहीं होगी, ठीक है, कितनी होगी, कंप्लीट होगी, पूर्णांक होंगे ये कोई दो, दो तीन चार पाँच ऐसे करके। फिर इसके बाद में यहाँ लिखा हुआ है हमने but its value may never zero, लेकिन इनकी वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती है। किसकी, जो हमने यहाँ पढ़ा है प्रिंसिपल Quantum नंबर्स, इसकी वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती है। Shell nearest the nucleus have the lowest potential energy, जो सेल सबसे उसके पास में होती है न्यूक्लियस के, उसकी एनर्जी कैसी होती है, सबसे कम होती है, जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो सबसे कम होती है, ठीक है। N is the first number of written in electronic configuration such as example, ये स्मॉल एन है यहाँ, ठीक है।
N is the first number of written in electronic configuration such as example, जो एन है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में सबसे पहले लिखा हुआ होता है, ठीक है। जैसे कि इसका हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ जब चेक करा है किसका, लिथियम का, तो लिथियम में यहाँ क्या लिखा हुआ है वन एस टू, यहाँ क्या लिखा हुआ है टू एस टू। अगर हम इसकी बात करेंगे यहाँ पहले वाले की, तो यहाँ एन की को एन की वैल्यू क्या है वन है, और यहाँ हम बात करेंगे तो एन की वैल्यू क्या है टू है, ठीक है। यहाँ वन और यहाँ टू क्यों, क्योंकि number of shells equal to होता है प्रिंसिपल Quantum_number. देखिएगा यहाँ दोनों के नीचे हमने यहाँ लगा के भी समझा रखा है कि जो वन और टू है ये क्या है, यहाँ प्रिंसिपल Quantum_number है। चलिए बात करते हैं अगली स्लाइड की। फिर हमने यहाँ लिखा हुआ है इन टू सेल्स, दो सेल्स में, सेल वन में और सेल टू में, cell one is the nearest the nucleus because value one is smaller than, smaller from two, ठीक है, स्मॉलर देन टू, कि जो वैल्यू है किसकी वन की वो क्या है छोटी है किससे टू से। यहाँ बात करेंगे एनर्जी की भी, तो एनर्जी सेल्स टू की जो होगी वो ज़्यादा होगी और जो सेल वन है उसकी कैसी होगी, कम होगी। यहाँ आ जाइए वन ग्रेटर देन टू, ठीक है, यहाँ जो वन ग्रेटर देन टू लिखा हुआ है हमने सेल्स एंड पोटेंशियल एनर्जी, इसका मतलब ये है कि जो दूसरी वाली सेल है, जो सेकंड वाली सेल है, इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है जो साइज है वो क्या होगा, वन से अधिक होगा, ज़्यादा होगा। One is lowest than cell two, बस बाद में वही लिखा हुआ है कि जो वन है वो कैसा है, लोएस्ट है किससे, सेल टू से। चलिए पढ़ते हैं इसके importance, importance of principal Quantum_number. Principal Quantum_numbers के इंपॉर्टेंस क्या हो सकते हैं, क्या होते हैं, क्लियर हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ हमने फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है the maximum numbers of electrons can be arrange in a given cell is equal to two N square, की जो मैक्सिमम नंबर होते हैं किसी एक सेल में, अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसी एक सेल में होती है कितनी, टू एन स्क्वायर, ठीक है, टू एन स्क्वायर होती है। Where is N number of cell, जहां एन क्या है, नंबर ऑफ सेल्स है, सेल का नंबर है। फिर इसके बाद में जो सेकंड पॉइंट है इसमें लिखा हुआ है in K L M N O P Q R, R नहीं है क्यू तक है, cell be arrange the maximum number of electrons these are follow as order दो, ठीक है, two eight eighteen thirty two fifty seventy two ninety eight, ठीक है, इसे आप निकाल सकते हैं, आराम से निकाल सकते हैं। सेल वन है तो टू इंटू वन का square equal to two, cell दो है तो टू इंटू टू का स्क्वायर इक्वल टू एट, थ्री है तो टू इंटू थ्री का स्क्वायर इक्वल टू एटीन। ये आपको आराम से निकल जाएंगे, ऐसे ही निकलते चले जाएंगे। ये K L M N O P Q जो लिख रखे हैं हमने, ये cell one, one two three four five six seven, इस टाइप से हमने सेल लिख रखी है। फिर इसके बाद में हमने पढ़ा है पॉइंट नंबर थर्ड, तो थर्ड पॉइंट में हमने लिख रखा है atomic radius can be measured to help us the formula are as follows, कि जो एटॉमिक रेडियस है उसे भी हम इसके फॉर्मूले से निकाल सकते हैं जो हमने नीचे दिया हुआ है। देखिएगा इसे, ये हमारे पास में एक फॉर्मूला है यहाँ, ठीक है, इस फॉर्मूले से भी हम एटॉमिक रेडियस निकाल सकते हैं। और ये फॉर्मूला जो मैंने यहाँ आर का दोबारा से लिखा हुआ याद रखिएगा, इन दोनों फॉर्मूले में सीधा सीधा अलग से ऐसा कोई रिलेशन नहीं है, इस फॉर्मूले से निकल के आ जाएगा, मगर कुछ वैल्यूज अलग से भी चेंज करनी पड़ेंगी तब निकलेगा, ठीक है, ये कंप्लीट नहीं है। वेयर एज नंबर, यहाँ एन क्या है, नंबर ऑफ सेल्स है, एच क्या है, प्लांक कांस्टेंट है, एम क्या है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये क्या है, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और जेड क्या है, एटॉमिक नंबर है, ठीक है। तो हम इस वाले फॉर्मूले से भी, फॉर्मूले से भी एटॉमिक रेडियस निकाल सकते हैं और इससे भी निकाल सकते हैं, ठीक है, मगर वैल्यू दोनों की डिफरेंस यूनिट्स में आएंगी। फिर इसके बाद में हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, सेम वही कंडीशन यहाँ भी है, दोनों फॉर्मूले अलग अलग हैं और वैल्यूज भी दोनों फॉर्मूलों की अलग अलग ही आएंगी। Energy of an energy of an electron can be determined by the principal quantum numbers. इसमें भी हमने क्या काम कर रखा है, जो पहले वाला फॉर्मूला है इसमें भी और जो दूसरा फॉर्मूला है इसमें भी Quantum नंबर्स का यूज हमने कर, सॉरी Quantum नंबर्स का यूज हमने यहाँ कर रखा है। और एन इक्वल टू क्या है हमारे पास में, प्रिंसिपल Quantum number है, जिसका यूज हमने यहाँ इसमें करा हुआ है। फिर इसके बाद में चलते हैं अपनी अगली स्लाइड में। तो यहाँ हमारे पास में जो स्लाइड हमारी टू है वो स्लाइड हमारी टू है, और इसमें हम सॉरी यहाँ हमारी जो अगली स्लाइड है इसमें हमने एक हेडिंग ली हुई है Quantum नंबर्स दो वाली, एजीमिथल Quantum नंबर्स। तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, एजीमिथल Quantum नंबर्स। प्यारे बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए पढ़ते हैं इस वाले टॉपिक को। Azimuthal quantum numbers denoted by I. जो एजीमिथल Quantum नंबर्स है वो किससे शो करते हैं हम इसे, सॉरी एल से, denoted by L and which indirectly describe the shape of subshell. और ये इनडायरेक्टली शो करता है किसे, उसकी सबसेल को, एंड इट्स एंगुलर मोमेंटम, और उसके एंगुलर मोमेंटम को। एजीमिथल Quantum नंबर्स is second quantum numbers, ये सेकंड Quantum नंबर्स होता है, ठीक है। Shape of subshell are follows. अब कुछ शेप हमने यहाँ शो कर रखी है सबसेल की, जैसे कि यहाँ हमने सबसे पहले किसे बनाया है, एस ऑर्बिटल को बनाया है। तो एस ऑर्बिटल की शेप कुछ इसी टाइप की होती है जिस टाइप का आपको ये दिखाई दे रही है। इसे आप किसी भी एक्सिस पे रख लीजिएगा, एक्स पे, वाई पे या फिर जेड पे, ये हर कंडीशन में एक जैसा ही आपको दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो शेप होती है वो कैसी होती है, स्फेरिकल होती है, ठीक है। चलिए फिर हम बात करते हैं पी की शेप की, कि जो पी ऑर्बिटल है उसकी शेप कैसी होगी। तो जो पी ऑर्बिटल की शेप होती है वो होती है कुछ इस टाइप की, डंबल के साइज की। जब आप इसे रखेंगे तो अलग अलग एक्सिस पे रखेंगे, तो यहाँ हमने इसे किस पे रख रखा है, एक्स एक्सिस पे रख रखा है, बिल्कुल प्लेन करके आपको दिखाया है। फिर हमने जो यहाँ ये दूसरे वाला जो ले रखा है इसमें, ये हमने इसमें कौन सा ले रखा है, ये हमने ले रखा है इसमें वाई एक्सिस, ये ले रखा है हमने यहाँ से, जो उनसे हम इसे दिखा रहे हैं, तो ये दो पे आ जाएगा, एक जेड पे और दूसरा वाई पे। यहाँ से जो एक्स हमारा वो कैसा रह जाएगा, खाली। यहाँ अगर हम इसकी बात करेंगे तो जब आप इसे ध्यान से देखेंगे तो यहाँ एक तो इसमें जो यूज़ हुआ है वो कौन यूज़ हुआ है, एक्स, सॉरी एक हुआ है इसमें वाई और दूसरा हुआ है इसमें जेड। तो जेड और एक्स वाई ये दो यूज़ हुए हैं, इसमें एक्स का यूज़ नहीं हुआ है। सॉरी अगर पहले गलत बोल दिया तो ध्यान से देखिएगा, इसमें कोई एक्स का यूज़ नहीं हुआ है, केवल वाई का और जेड का ही यूज़ हुआ है। अगर इसमें बात करेंगे हम लास्ट वाले में, तो इसमें जो यूज़ हुआ है वो किसका हुआ हुआ है, एक यूज़ हुआ है एक्स का और दूसरा यूज़ हुआ है वाई का, ठीक है। तो हमने इसके तीन की तीन ही स्ट्रक्चर दिखा रखे हैं। ये हमारा पी एक्स वाई है, ये पी एक्स जेड है, ये पी वाई जेड है, ठीक है। तीन ही इसकी जो स्ट्रक्चरल होते हैं वे बनते हैं, स्ट्रक्चर तीन ही बनते हैं।
तो इसकी जो शेप होती है वो कैसी होती है, वो इस टाइप की होती है। कभी आप नहीं देख पाए होंगे बोर्ड पे बनाते हुए, ब्लैक बोर्ड पे बनाना थोड़ा सा कैसा हो जाता है, इन्हें हार्ड हो जाता है, मगर आप यहाँ इन्हें आराम से ध्यान से देख सकते हैं। फिर हम बात करेंगे डी की, तो डी के स्ट्रक्चर भी हमने यहाँ लिए हुए हैं, ठीक है। तो जो डी की शेप होती है वो कैसी होती है, वो होती है डबल डम्बल के आकार की, कुछ इस टाइप से जुड़े हुए होते हैं बीच में से, ठीक है। एक फ्लावर टाइप की स्ट्रक्चर ये बना लेते हैं। तो इसमें कौन कौन से होंगे, एक तो इसका डी एक्स वाई होगा, इस टाइप से बनेगा ये, फिर डी एक्स जेड होगा, इसमें एक्स और जेड का यूज़ होगा, इसमें एक्स वाई का यूज़ होगा। फिर बात करेंगे वाई जेड की, तो इसमें वाई और जेड का ही यूज़ होगा, एक्स का कोई यूज़ नहीं होगा। ये देखिएगा यहाँ से निकला हुआ है एक्स, सीधा निकला हुआ है, तो या तो ये ऊपर है या फिर ये कहाँ दिख रहे हैं आपको, ये नीचे। तो या तो ये एक्स पे होंगे या वाई पे होंगे, सॉरी वाई पे होंगे या फिर जेड पे होंगे, एक्स पे नहीं होंगे। अगर इसकी आप बात कर रहे हैं तो इसमें किसका यूज़ नहीं हुआ है, इसमें यूज़ नहीं हुआ है जेड का, ठीक है। ये जो जेड वाला इधर का सरफेस है इसका कोई यूज़ नहीं हुआ है, या तो ये एक्स पे है या फिर ये किस पे है, वाई पे। इसी टाइप से ये बनाया हुआ है D X square Y square, ठीक है। इस बार किस पे है, आधा हिस्सा किस पे है इसका, एक्स पे, और आधा हिस्सा किसका है, किस पे है इसका, वाई का। तो यहाँ किस पे आ जाएगा ये D X square Y square, और यहाँ सारा का सारा कंप्लीटली किस पे है, जेड एक्सिस पे। तो यहाँ हमारे क्या बन जाएगा, डी जेड स्क्वायर। फिर इसके बाद में हम बात करेंगे किसकी, एफ ऑर्बिटल की शेप्स की। ये हमारे पास में होता है कैसा, ट्रिपल डम्बल के जैसा। तो ये किस कितने टाइप के बना देता है, सेवन टाइप के बना देता है, इन्हें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सेवन टाइप के इसके कौन कौन से होते हैं, ये इसके सेवन टाइप के होते हैं, F X Z square, F X Y Z, F X in bracket X square three Y square bracket close, F Z square, F Y Z square, F Z X square Y square, F Y X square Y square, इस टाइप से इसके बन जाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में हम बात करते हैं इससे एंगुलर मोमेंटम निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम होता है M V R equal to होता है H upon two pi in root L bracket में एल प्लस वन। ये जो हमारे पास में एल है यही हमारी क्या है यहाँ एजीमुथल Quantum_number है, एजीमुथल, ठीक है। यही हमारा क्या है, एजीमुथल Quantum_number, दिगंशी क्वांटम संख्या। फिर इसकी पॉसिबल वैल्यूज हो सकती हैं, किसके लिए कितना होगा, एस के लिए वैल्यू होगी जीरो, पी के लिए वन, डी के लिए दो और एफ के लिए तीन। बिल्कुल एकदम फिक्स वैल्यूज होती हैं, ना कम ना फिर ज़्यादा। किसी भी क्वेश्चन में रहेंगे तो यही वैल्यू हमें इसकी लगातार रखनी पड़ेंगी और यही वैल्यूज हमारी आती चली जाएंगी। फिर इसके बाद में हमने यहाँ लिखा हुआ है एन सेल के लिए कितनी वैल्यूज हो सकती हैं, एल सेल के लिए, सॉरी एन सेल के लिए कितनी होगी, अगर एन बराबर वन होगा तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। अगर एन बराबर दो होगा दूसरी सेल आ जाएगी तो इलेक्ट्रॉन एट हो जाएंगे, तो जीरो और वन दोनों हो जाएगी, इसमें एस और पी दोनों हो जाएंगे, इसमें केवल एस होगा। और एन बराबर, एन बराबर अगर तीन होता है तो एस पी डी तीन हो जाएंगे, ठीक है, एस बी पी बी और डी बी। तो एन की वैल्यू, एल की वैल्यू कितनी हो जाएंगी, तीन हो जाएंगी, zero one two. It means S sub shell zero, L बराबर zero and P sub shell L बराबर zero and D sub shell L बराबर जीरो आर पॉसिबल, ठीक है, सब पॉसिबल इसमें हो जाएंगे। फिर इसके बाद में हम इसमें पढ़ रहे थे इसके Importance of azimuthal quantum numbers, किसके इंपॉर्टेंस क्या होते हैं, किसके एजीमुथल Quantum numbers के। तो यहाँ हमने फर्स्ट में पढ़ा है it is describe the shape of orbitals, ये ऑर्बिटल की शेप को डिस्क्राइब करता है, जैसे कि इसकी स्फेरिकल, डम्बल टाइप की, डबल डम्बल टाइप की, ट्रिपल डम्बल टाइप की, जिसे कॉम्प्लिकेटेड शेप भी बोल देते हैं। दूसरी बार में बताया हुआ है it represent the electron angular momentum of around the nucleus, ठीक है, ये एंगुलर मोमेंटम को भी रिप्रेजेंट करता है। Represent continuity and discontinuity, orbitals की कंटिन्यूटी और डिसकंटिन्यूटी को भी ये रिप्रेजेंट करता है इसमें। फिर इसके बाद में लिखा हुआ है every subshell can have maximum number of electrons two bracket twelve plus one, कि किसी भी जो सेल होती है, किसी भी सबसेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने हो सकते हैं, टू, टू एल प्लस वन, ठीक है, इतने हो सकते हैं, जिसे हम इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। फिर इसके बाद में हमारे इसमें सिक्स पॉइंट है, तो सिक्स पॉइंट हमारा है it describe the orbitals elongation और शेप, ठीक है, ये डिस्क्राइब करता है ऑर्बिटल्स के एलोगेशन को और शेप को। फिर इसके बाद में सिक्स है angular momentum of a subshell, ठीक है, तो ये एंगुलर मोमेंटम भी निकाल सकते हैं इससे हम किसी सेल का। In a cell the energy increase order of subshell are as follows, ठीक है, तो जो सब सेल का इनका जो ऑर्डर होता है वो कुछ इस टाइप का होता है, S less than P less than D less than F, या F greater than D, D greater than P, P greater than S, इस टाइप से ये हो जाएगा। तो प्रिंसिपल Quantum नंबर्स हमने यहाँ शो करे हैं 1 2 3 4, और इनमें जो Quantum नंबर्स होंगे azimuthal quantum number 0 0 1 0 1 2 0 1 2 3, या फिर जो सब सेल होंगी वे कौन कौन सी हो सकती हैं, पहले में एस, दूसरे में एस पी, तीसरे में एस पी डी और चौथे में एस पी डी एफ, इस टाइप के ये इसमें से हो जाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में कुछ नहीं है आज, आज की वीडियो में इतना ही है। एक बार हम इसे बहुत जल्दी से रिकॉल कर लेते हैं, शुरू से समझ लेंगे तो हमें अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। Quantum नंबर्स पढ़ रहे थे, Quantum नंबर्स की डेफिनेशन क्या आती है, quantum numbers is a value that is use when describe the energy level available to atom and molecules and electron in a atoms और ions has four quantum numbers to describe its states. किसी एटम्स में प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन को शो करने के लिए, डिस्क्राइब करने के लिए जो जिस नंबर्स का, जिन नंबर्स का यूज किया जाता है उन्हें हम क्या बोल देते हैं, Quantum नंबर्स। फिर इसके बाद में हमने इसके टाइप्स पढ़े थे, ये चार टाइप्स की होती हैं। सबसे पहले प्रिंसिपल, दूसरे नंबर पे एजीमुथल, तीसरे नंबर पे मैग्नेटिक और लास्ट में होती है स्पिन, ठीक है। पहली जो प्रिंसिपल होगी वो शो करेगी किसी सेल्स को, दूसरे वाली शो करेगी सब सेल को, तीसरी वाली शो करेगी ऑर्बिटल्स को, और जो लास्ट की होगी वो शो करेगी इसके स्पिन को। पहली वाली को किससे रिप्रेजेंट करेंगे, एन से, दूसरी को एल से, तीसरी को एम से और लास्ट वाली को एस से। जो प्रिंसिपल Quantum नंबर्स होती है इसे हम एन से डिनोटेड करते हैं। ये डायरेक्टली डिस्क्राइब करती है किसे, साइज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स की सेल को, and describe the energy level of electron, ठीक है। ये किस किस को रिप्रेजेंट करती है, ये रिप्रेजेंट करती है इलेक्ट्रॉन की सेल को और इलेक्ट्रॉन के एनर्जी लेवल को इसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कोई एक इंटीजर होती है, इसकी वैल्यू वन टू थ्री हो सकती है, इसकी वैल्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकती है। कम से कम वैल्यू इसकी वन हो सकती है और अधिकतम वैल्यू इसकी, मैक्सिमम वैल्यू इसकी सेवन हो सकती है। N is the first number of written in electronic configuration such as example. इस एग्जाम्पल में हमने इनकी प्रिंसिपल Quantum नंबर्स दिखाई हुई है, जिसमें हमने इसमें लिथियम लिया हुआ है, ठीक है। तो लिथियम की जो Quantum नंबर्स हैं हमने शो कर रखे हैं, पहली सेल के लिए वन आ जाएगा, दूसरी सेल के लिए टू आ जाएगा। फिर यहाँ हमने ये बताया था कि जो पहली सेल है उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होगी और जो साइज होगा वो छोटा होगा किससे, सेल दो से। इसके कुछ इंपॉर्टेंस भी थे, इंपॉर्टेंस भी थे, जैसे कि किसी सेल में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने हो सकते हैं, टू एन स्क्वायर हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ हमने लिखा हुआ था इजी वन टू थ्री। फिर के एल एम एन सेल के लिए कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं वो भी हमने नीचे शो कर रखे हैं। पहले सेल में कितने होंगे, दूसरे में कितने होंगे, तीसरे में कितने होंगे। Atomic radii can be measure to help us the formula are as follows. इससे हम एटॉमिक रेडियस भी निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले से। इसमें हमने शो कर रखा है एन क्या है, एच क्या है, एम क्या है, ये क्या है, दो फॉर्मूले शो कर रखे हैं। Energy of an electron can be determined by the principal quantum numbers, इसमें भी हम शो कर सकते हैं इस फॉर्मूले से। क्या कर सकते हैं, इसकी एनर्जी किसकी, इलेक्ट्रॉन की, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने समझाया था एजीमुथल Quantum नंबर्स को। एजीमुथल Quantum नंबर्स को कैसे डिनोटेड करते हैं, एल से करते हैं। ये डायरेक्टली डिस्क्राइब करता है किसे, शेप ऑफ सबसेल को और एंगुलर मोमेंटम को, ठीक है। ये हमारी सेकंड Quantum नंबर्स होती है। अब हम इसमें डिस्कस करेंगे इसकी शेप की। एस की शेप कैसी होती है, स्फेरिकल होती है, राउंडिंग टाइप की होती है। पी की जो शेप होती है वो कैसी होती है, डंबल के आकार की होती है। इसके तीन स्ट्रक्चर जो हैं, तीन एक्सिस पे हमने यहाँ शो कर रखे हैं जो आपको दिखाई दे रहे होंगे मेरे पीछे स्क्रीन पर। फिर इसके बाद में है डी ऑर्बिटल, हमारे पास में जो है वो लास्ट, अब तीसरे नंबर पे क्या आया हुआ है यहाँ, इसमें ये आया हुआ है हमारे पास में यहाँ डी ऑर्बिटल। तो इसकी जो शेप होती है वो कैसी होती है, डबल डंबल के साइज, साइज की होती है। और इसके जो ऑर्बिटल्स होते हैं वे कितने होते हैं, फाइव ऑर्बिटल्स होते हैं, जो हमने इसमें नीचे भी शो कर रखे हैं, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square, D Z square. फिर लास्ट में आता है हमारा इसमें एफ ऑर्बिटल। इसकी जो शेप होती है वो ट्रिपल डंबल के साइज की होती है। इसके जो ऑर्बिटल्स होते हैं F Y three X square Y square, F Z X square Y square, three sorry F Y Z square, F Z cube, F X Z square, F X Z, F X X square, three Y square. फिर बात करेंगे इसके एंगुलर मोमेंटम की, तो इसे हम निकाल सकते हैं H upon two pi under root L L plus one से, और इसमें हम इसके वैल्यूज़ भी चेक कर सकते हैं। एजीमुथल Quantum नंबर्स किसकी, एस के लिए कितना होगा, पी के लिए कितना होगा और डी के लिए कितना होगा। एस के लिए जीरो होगा, पी के लिए वन होगा, डी के लिए दो होगा और एफ के लिए कितना होगा, तीन होगा। फिर एन सेल में कितनी वैल्यूज हो सकती हैं एल की, जीरो वैल्यू होगी इसकी, केवल एस ऑर्बिटल ही इसमें, जो एस सब सेल है केवल वही इसमें प्रेजेंट हो सकता है। एन बराबर दो के लिए अगर एन बराबर दो है तो इसमें जीरो और वन वैल्यू हो सकती है एल की, इसमें एस और पी दोनों के दोनों ऑर्बिटल्स हो सकते हैं। अगर एन बराबर तीन होगा तो एन बराबर तीन में जो एल की वैल्यू होंगी वो जीरो वन टू हो सकती हैं, क्यों? क्योंकि इसमें एस पी डी तीनों ऑर्बिटल्स प्रेजेंट होते हैं। Importance of azimuthal quantum number, अब पहले नंबर पे पढ़िएगा, it describe the shape of orbitals, ये इससे ऑर्बिटल्स की शेप डिस्क्राइब हो जाती है। जैसे कि सब सेल होती है एस सब सेल स्फेरिकल डबल डम्बल के आकार की होती है, पी सब सेल डी सब सेल होती है किसकी, सॉरी पी होती है डम्बल के आकार की, डी होती है डबल डम्बल के आकार की, और इसमें एफ होता है ट्रिपल, ट्रिपल डम्बल के आकार की, ठीक है। फिर इसके बाद में जो इसका सेकंड पॉइंट है दूसरे वाला, it represent the electron angular momentum of around the nucleus, ठीक है। तो इसमें हम एंगुलर मोमेंटम भी शो निकाल सकते हैं किसका, घूमते हुए इलेक्ट्रॉन का जो राउंडिंग कर रहा है न्यूक्लियस के चारों ओर। It represent the orbital continuity and discontinuity, ये रिप्रेजेंट करती है किसी कंटिन्यूटी को डिसकंटिन्यूटी को। Every subshell can have maximum number of electrons twelve plus one, जो कोई भी सेल होती है वो two twelve plus one electrons ही रख सकती है, इससे ज़्यादा नहीं रखेगी। फिर इसके बाद में है fifth point, it describe the orbitals elongation और शेप, एलोगेशन और शेप, ठीक है। ये डिस्क्राइब करता है किसे, एलोगेशन को और शेप को। एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला हमारे पास में आया हुआ है। फिर यहाँ हमने समझा दिया है कि किसकी एनर्जी अधिक होगी, एस की सबसे कम होगी, पी की इससे अधिक होगी, डी की इससे अधिक होगी और एफ की सबसे ही अधिक हो जाएगी। प्रिंसिपल Quantum_number से हमने चार शो कर रखे हैं, किसमें कौन कौन से एजीमुथल नंबर्स हो सकते हैं वो यहाँ शो हैं, और सबसेल कौन कौन से हो सकते हैं वो हमने दूसरी साइड में शो कर रखे हैं। वीडियो कैसी लगी है कमेंट करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.